नमस्कार, मैं प्रिया तायल, आप सभी का स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम खबर उम्मीदों वाली में। इस कार्यक्रम में हम बात करते हैं दुनिया से हटकर कुछ नया करने वाले लोगों की, जो लोग दुनिया में अपनी अलग पहचान बनाना चाहते हैं और जिनके संघर्ष की कहानी आप में कुछ नया कर गुजरने का जज्बा भर देती है। एक और ऐसी ही कहानी लेकर हाजिर हैं आप सबके बीच में, Mumbai की रहने वाली गीता पाटिल। गीता ने अपने एक हुनर को बिजनेस बनाया और फिर एक अलग पहचान बनाई। गीता को लजीज खाना बनाने का शौक है और गीता को ये विरासत में मिला है अपनी माँ से। गीता की माँ कमलाबाई टिफिन का अपना छोटा सा बिजनेस चलाती थी और इसमें गीता उनकी मदद करती थी। इस समय ली गई सीख से गीता आज के वक्त में सालाना करोड़ों रुपए कमा रही हैं। गीता का जन्म और पालन पोषण Mumbai में हुआ है और बाद में शादी भी इसी शहर में हुई, इसलिए वह इस जगह से अच्छी तरह से परिचित थी। गीता को लोगों को खिलाने की प्रेरणा अपनी आई से मिली। गीता बताती हैं कि मेरी आई बड़े आराम और सहजता से रसोई में काम करती थी और सुबह सुबह ही कई सारी थाली तैयार कर देती थी और मैं इसमें उनकी मदद भी करती थी। इस हुनर में से गीता ने साल 2016 में अपने घर से एक छोटे से बिजनेस की शुरुआत की, जहां वह पारंपरिक महाराष्ट्रीयन स्नैक्स और मिठाइयां जैसे कि मोदक, पूरन पोली, चकली, पोहा और चिवड़ा बनाकर बेचती थी। इसे शुरू करने के लिए काफी कम निवेश करने की जरूरत पड़ी। गीता के हाथों का स्वाद लोगों को काफी पसंद आया और धीरे-धीरे हर महीने उनके ग्राहकों की संख्या बढ़ती गई। गीता जल्द ही अपने दोस्तों और परिचितों के बीच में अपनी पाक कला की वजह से पहचाने जाने लगी। वह बताती हैं कि उनके इलाके में अलग-अलग धर्मों के लोग रहते हैं और अक्सर उनके मुस्लिम और दोस्त जो हैं वो महाराष्ट्रियन फूड जैसे कि चकली या पूरन पोली के लिए ऑर्डर देते थे। गीता बिना कुछ चार्ज किए उनके लिए डिशेस बनाती थी। कुछ समय तक यह सिलसिला चलता रहा, लेकिन साल 2016 में गीता के पति गोविंद की डेंटल लेबोरेटरी में क्लर्क की नौकरी चली गई। गीता कहती हैं कि घर चलाना था, बच्चों को पढ़ाना था, लेकिन नौकरी नहीं थी। इस घटना ने उन्हें पहली बार घर चलाने और परिवार का समर्थन करने के लिए अपनी प्रतिभा का इस्तेमाल करने के बारे में सोचने के लिए प्रेरित किया। गीता को अपनी खाना पकाने के कौशल पर पूरा भरोसा था और फिर पति के समर्थन से अपनी घर की रसोई से छोटी से बिजनेस की शुरुआत की।
हालांकि गीता अक्सर अपने रिश्तेदारों के लिए ये स्नैक्स बना के आया करती थी, लेकिन वह कहती हैं कि जब पहला ऑर्डर मिला तो उस समय काफी नर्वस थी, क्योंकि मेरा शौक एक बिजनेस और हमारे घर चलाने का एक साधन बन चुका था, इसलिए अब मैं इसे हल्के में नहीं ले सकती थी। साल 2016 से 2020 तक बिना किसी औपचारिक ब्रांडिंग के ही घर की रसोई से ही गीता का महाराष्ट्रियन फूड बिजनेस चल रहा था। इसकी शुरुआत धीमी थी, लेकिन गीता को भरोसा था कि ये अच्छा चलेगा एक दिन। बिजनेस शुरू करने के शुरुआती साल में वह प्रभता कॉलोनी में बीएमसी के कर्मचारियों को चाय और नाश्ता सप्लाई करती थी। वह कहती हैं कि वह उसी ऊर्जा से काम करना चाहती थी जैसे उनकी आई करती थी। गीता के इस बिजनेस को ब्रांड बनाने में उनके बेटे ने विनीत ने मदद की। सबसे पहले patil kaki नाम से लेकर एक नाम बनाया, उसके बाद सोशल मीडिया पर उसका एडवर्टाइजमेंट शुरू की ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बिजनेस के बारे में पता चल सके। विनीत ने सालाना रेवेन्यू 12 लाख से बढ़ाकर 1.4 करोड़ रुपए तक लाने का काम किया, जिसके बाद गीता ने अपने बिजनेस को बढ़ाया और 25 से ज्यादा महिलाओं को रोजगार दिया। गीता कहती हैं कि इससे कई ऐसी महिलाओं को भी मदद मिली जिनके पतियों की नौकरी महामारी के वक्त छिन गई थी। गीता ने कभी नहीं सोचा था कि उनका बिजनेस यहाँ तक पहुंच जाएगा। हर महीने 3000 से ज्यादा ऑर्डर भेजे जाने के साथ साथ ब्रांड जल्द ही अन्य शहरों में भी अपनी सेवा का विस्तार करने की योजना बना रही है। गीता अपने इस बिजनेस से सालाना 1 करोड़ से ज्यादा रुपए कमा रही है। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।